हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आपका मोस्ट वेलकम हमारे इस हॉट टॉपिक में दोस्तों। और आज का जो हमारा हॉट टॉपिक है उसका नाम है Russia suspend, Russia suspend start, S T A R T, start, the last nuclear treaty. दोस्तों इसका मतलब ये है कि russia और यूएस के बीच में एक ट्रिटी हुई थी न्यूक्लियर वॉरहेड को लेकर दोस्तों, न्यूक्लियर वॉरहेड को लेकर, और इस ट्रिटी को russia ने अब सस्पेंड कर दिया, मतलब russia ने अपने साइड से इसे ख़त्म कर दिया है। दोस्तों russia और यूएस के बीच में ये ट्रिटी हुई थी कि दोनों देश बारी-बारी से अपने न्यूक्लियर वॉरहेड्स जो हैं वो धीरे-धीरे कम करेंगे। लेकिन दोस्तों अभी, अभी रिसेंटली में व्लादिमीर पुतिन ने इस, इस जो ट्रिटी है उससे अपने हाथ पीछे खींच लिए हैं। तो क्या है पूरा मसला दोस्तों, उसकी हम बात करेंगे, ऐसा क्यों हुआ और दुनिया पे क्या खतरा अब मंडराएगा, हम दोस्तों उसकी बात करेंगे। दोस्तों दुनिया में हमेशा से एक डर रहा है जो हमने अक्सर मूवीज़ में देखा है दोस्तों, कि इस दुनिया का जो अंत होगा वो अंत होगा न्यूक्लियर जो लड़ाइयाँ हैं देशों के बीच में उन, उन, उनसे, जिसमें China, Russia, USA, India, Pakistan, ये सब कंट्री रिस्पॉन्सिबल होंगी। ये एक एजम्पशन है, हमने इसको देखा हुआ है हॉलीवुड मूवीज़ में, तो कहीं यही तो नहीं होने वाला है। हालांकि ये शायद बहुत बड़ी बात हो जाएगी, लेकिन फिर भी आपको हम पूरे कंडीशंस बताएंगे, तो बने रहे हमारे साथ वीडियो में दोस्तों। तो क्या-क्या हो रहा है आइए आपको समझाते हैं। तो यहाँ पर हमने ये बताया कि russia और यूएस के बीच में एक ट्रीटी हुई थी स्टार्ट, जिसको russia ने अपने साइड से बंद कर दिया है। दोस्तों पूरा मामला क्या है आइए देखते हैं दोस्तों आपके सामने। Russia suspend last remaining nuclear treaty with US, last यानी russia और यूएस के बीच में ये लास्ट न्यूक्लियर ट्रिटी थी और अब ये भी खत्म हो गई है। लास्ट वर्ड को ध्यान से सुनिएगा क्योंकि ये अंतिम ट्रिटी थी और अब इसके बाद russia और यूएस फ्री हो चुके हैं अपने अपने साइड से। हालांकि ये ट्रिटी russia ने तोड़ी है, तो russia के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी अब थोड़ी सी बढ़ गई है जवाब देने की दोस्तों। ठीक है दोस्तों, पूरा मसला क्या है देखिए यहाँ पे। तो मैंने आपको क्या बोला कि जो लास्ट ट्रिटी है उसका नाम है स्टार्ट, S T A R T. तो बस आपको ये ध्यान देना है नाम स्टार्ट, ठीक, स्टार्ट याद रखिए। अभी आपसे कोई और क्वेश्चन नहीं पूछेगा, कुछ इसका फुल फॉर्म नहीं है। तो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन क्या पूछ सकता है कि भाई russia यूएस के बीच में कौन सी ट्रिटी थी, तो नाम क्या है स्टार्ट। अब क्वेश्चन और डीप में दोस्तों क्या पूछ सकता है उसकी बात करें, अगर हम just like UPSC level exam की बात करेंगे देखिए, तो यहां पर मैंने आपको दिखाया है यूएस और russia के बीच में कौन-कौन से स्ट्रेटेजिक आर्म्स कंट्रोल एग्रीमेंट हुए थे दोस्तों। तो आप देखिए ध्यान से, तो नाइनटीन सेवेंटी, नाइनटीन सेवेंटी से लेकर दो हज़ार दस तक दोस्तों, यानी नाइनटीन सेवेंटी से दो हज़ार दस तक russia और यूएसए के बीच में डिफरेंट डिफरेंट मुद्दों पर एग्रीमेंट साइन हुए दोस्तों। जैसे फॉर एग्जांपल नाइनटीन सेवेंटी में, नाइनटीन सेवेंटी में russia और यूएस के बीच में A B R, A B M, A B M, A B M treaty sign हुई दोस्तों। ए बी मतलब एंटी बैलिस्टिक मिसाइल ट्रीटी दोस्तों।
उसके बाद बात करें तो 1987 में दोस्तों russia और यूएस के बीच में INF intermediate range nuclear force treaty agreement sign हुआ था। अब जो हम स्टार्ट की बात कर रहे हैं तो स्टार्ट का पहला फेज दोस्तों ये साइन हुआ था 1991 में और ये ट्रिटी एक्सपायर हुई थी 2009 में दोस्तों। तो ये आपके एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है। तो स्टार्ट वन यानी जो स्टार्ट का पहला फेज जो लॉन्च हुआ था दोस्तों, मतलब दो, दोनों देशों के बीच में एग्रीमेंट साइन हुआ था, वो साइन हुआ था 1991 में और 2009 में एक्सपायर हो गया दोस्तों, ठीक। उसके बाद दोस्तों एक न्यू स्टार्ट एग्रीमेंट फिर साइन हुआ और ये एग्रीमेंट साइन हुआ 2010 में दोस्तों, और इस एग्रीमेंट की एक्सपायरी डेट थी 2026। यानी कि आपके जो अभी आप पढ़ोगे दोस्तों, तो ये हम न्यू स्टार्ट की बात कर रहे हैं। तो न्यू स्टार्ट russia और यूएस के बीच में 2010 में एग्रीमेंट साइन हुआ था। ये एग्रीमेंट एक्सपायर होना था 2026 में, लेकिन 2023 में ही russia ने इसे हटा दिया, खत्म कर दिया, बंद कर दिया दोस्तों। तो अब मैंने क्या बोला, ये स्टार्ट जो एग्रीमेंट था ये था क्या दोस्तों? तो इस एग्रीमेंट के तहत दोस्तों दोनों देशों को अपने न्यूक्लियर वॉरहेड धीरे-धीरे खत्म करने थे और जो देश कर भी रहे थे, लेकिन अब ये एग्रीमेंट पूरी तरह से खत्म हो चुका है। यानी दोनों देशों के ऊपर इस समय न्यूक्लियर वॉर का खतरा मंडरा रहा है। अब चूंकि russia ने अपने साइड से बंद किया है तो संभावना ये हो सकती है कि अगर पहला हमला हुआ तो russia के साइड से हो सकता है। हालांकि मैं फिर से बोल रहा हूं, ये एक अतिशयोक्ति है, एक बड़ी बात है, ये केवल एक एजम्पशन है, ठीक है। आइए दोस्तों, तो ये तो मैंने आपको समझा दिया कि russia यूएस के बीच में कब कब से कब कब और कौन कौन से बड़े एग्रीमेंट साइन हुए थे with the year, with the name, ठीक है दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन है, why did Russia suspend start treaty दोस्तों? तो russia ने किया क्यों ऐसा? एक क्वेश्चन है, किया क्यों ऐसा? हो देखिए सिंपल सी बात है, आपको पता है कि russia यूक्रेन क्राइसिस हुआ दोस्तों, और जब russia यूक्रेन क्राइसिस हुआ तो यूरोपियन कंट्रीज और अमेरिका, इन्होंने पीछे से यूक्रेन को सपोर्ट किया दोस्तों। अब वो सपोर्ट चाहे पैसे की बात हो, चाहे वॉरहेड की बात हो और चाहे आपके आर्म्स की बात हो, russia जानता है कि यूएसए का बहुत बड़ा हाथ है जो आज तक यूक्रेन टिका हुआ है russia के सामने। और दोस्तों अब इस आग में घी डाला गया कब? जब जॉय बिडेन, जब जॉय, अच्छा यहां पे हम russia यूक्रेन की बात कर रहे हैं, तो russia यूक्रेन क्राइसिस में क्या-क्या हुआ आप जानते ही हो। और इस आग में घी तब पड़ा दोस्तों जब जॉय डिमन, जॉय बिडेन कहां पर आए, कहां पर आए? यूक्रेन में दौरे पर गए। तो जॉय बिडेन दोस्तों यूक्रेन के दौरे पर गए और जॉय बिडेन ने यूक्रेन के दौरे पर फिर से एक बार 500 मिलियन डॉलर एड देने की बात बोली, 500 मिलियन डॉलर एड देने की बात बोली है। तो क्या ये केवल, केवल 500 की बात है? नहीं दोस्तों, अगर हम ध्यान से देखें, अगर हम अभी तक की बात करें, अगर हम अभी तक की बात करें मतलब 2023 तक की बात करें, तो यूएसए सबसे बड़ा एड देने वाला देश है यूक्रेन को। आप देखो यहाँ पे राइट नाउ दोस्तों, यूएसए ने लगभग लगभग थ्री बिलियन डॉलर, लगभग लगभग थ्री बिलियन डॉलर का एड ऑलरेडी दे दिया किसको? यूक्रेन को।
और अभी भी इसके बाद भी 500 मिलियन डॉलर की बात हुई है। नंबर टू पे ईयू है दोस्तों, नंबर थ्री पे यूके है, जर्मनी है, कनाडा है, पोलैंड है, फ्रांस है, नॉर्वे है। इन सब देशों ने यूक्रेन की हेल्प की है और इन देशों ने यूक्रेन की हेल्प करके russia से दुश्मनी मोल ली है दोस्तों। और सबसे बड़ा देश यूएसए। तो russia कहना यह है कि पहले आपने थ्री बिलियन डॉलर की हेल्प की इनडायरेक्टली और उसके बाद आप फिर से 500 मिलियन डॉलर देने की बात बोल रहे हो, इसके पीछे ऑब्जेक्टिव क्या है? तो russia अच्छी तरह से जानता है कि यूएसए कौन सा गेम खेल रहा है, जो यूएसए ऑलरेडी अफगानिस्तान में खेल चुका है विद the Russia. और कोल्ड वॉर में दोस्तों नाइनटीन नाइंटीज़ में क्या हुआ था आपको बताइए, किस तरह से कोल्ड वॉर में सोवियत यूनियन को पहले डुबोया गया फिर तोड़ा गया। तो russia वो भूला नहीं दोस्तों। तो russia यहाँ पर एक इसको मौका मिल गया कि किस तरीके से हम एक डील को ख़त्म करके इन देशों पर अपना प्रेशर डाल सकते हैं। तो russia जो है वो इनडायरेक्टली प्रेशर डाल रहा है कि देखो भैया यूएस, हमने तुमसे एग्रीमेंट ख़त्म कर लिया है, अब तुम समझो हर स्टेप के रिस्पॉन्सिबल तुम खुद होगे, ठीक है। ये russia का सीधा पैगाम है जो बाइडेन को दोस्तों, ठीक। अब बैकग्राउंड की बात करते हैं गाइस कि बैकग्राउंड में क्या चल रहा है, क्यों इनके बीच में लड़ाइयाँ हुई दोस्तों। वो सिंपल सी बात देखो, ये लड़ाई है विचारधारा की, ये लड़ाई है सोच की। मतलब दोस्तों आपको पता है कि जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ तो दुनिया में दो ही महाशक्तियां थी, एक यूएसए था और एक यूएसएसआर था। और इन दोनों जो देश थे इनके विचारधारा आपस में एक दूसरे के कट्टर विरोधी थे। जहां यूएस में विचारधारा है किसकी, कैपिटलिज्म की, मतलब हर चीज़ें प्राइवेट होनी चाहिए। वहीं पे russia में जो विचारधारा है वो है सोशलिज्म की, यानी पावर जो है वो गरीबों के पास होना चाहिए। और इसी विचारधारा की वजह से russia यूक्रेन के, russia और यूएस के बीच में हमेशा लड़ाई होती है। और दुनिया में ही लड़ाई है दोस्तों, North Korea Russia, North Korea और यूएसए में क्या लड़ाई है, चाइना में यूएसए में क्या लड़ाई है, ये सारी लड़ाई, वेनेजुएला यूएसए में क्या लड़ाई है, ये सारी लड़ाइयाँ दोस्तों कैपिटलिज्म और सोशलिज्म में है। आपको पता है यूएसए में आप कम्युनिज्म वर्ड बोल नहीं सकते हो, आपको जेल हो जाएगी। तो यूएसए हमेशा जो है वो कम्युनिज्म मतलब कि सोशलिज्म से डरता बहुत है, ठीक है दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं। तो बैकग्राउंड क्या है दोस्तों, बैकग्राउंड लड़ाई की विचारधारा से है जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया, ठीक। इसके बाद दोस्तों तो आज की बात करें दोस्तों, तो आज की बात में एक क्वेश्चन ये बनता है कि यूनाइटेड नेशन इतना शांत क्यों है दोस्तों, यूनाइटेड यूएन इतना शांत क्यों है? जहां यूएन हमेशा इंडिया पाकिस्तान के बीच में अपना टांग अड़ा देता है, जहां यूएन हमेशा फिलिस्तीन और इसराइल के बीच में अपना टांग अड़ाता है, तो यूएन शांत क्यों है दोस्तों? क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि यूएन का जो सबसे इंपॉर्टेंट बॉडी है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, उसमें पांच ही देश हैं दोस्तों। ये पांच देश कौन से हैं? पहला है russia जो कि लड़ाई लड़ रहा है दोस्तों। दूसरा है फ्रांस, बड़ा देश, और फ्रांस जो है ये यूक्रेन का सपोर्टर है दोस्तों।
चाइना की बात करें तो चाइना का वैसे तो न्यूट्रल स्टैंड है, लेकिन चाइना भी इनडायरेक्टली russia का सपोर्टर है दोस्तों। यूएसए की बात करें, यूएसए यूक्रेन का सपोर्टर है, ठीक। यूके जो है वो भी दोस्तों यूक्रेन सपोर्टर है। यानी अगर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की बात करें, यहाँ पे थ्री टू टू का रेशियो है, तीन देश एक साइड में, यूएसए, फ्रांस एंड यूके, और दो देश एक साइड में है, russia और चाइना। तो यूएन कहना यह कि भाई जो हमारी सिक्योरिटी काउंसिल है उसमें ही सब देश आपस में लड़ रहे हैं, तो जो टॉप फाइव कंट्री लड़ रहे हैं तो हम कैसे बीच में बोलें दोस्तों। यहीं पर एक क्वेश्चन बनता है कि क्या यूएन इतना इतना गैर रिस्पॉन्सिबल हो सकता है इतना? मतलब कि आप एक बॉडी हो और आपने इन पांचों देशों को क्या सोच के बना दिया भाई सर्वे सर्वा। जर्मनी एक बड़ा देश है, इंडिया बड़ा देश है, ये लोग भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं ना। अगर यूएन यहां पे नहीं संभलेगा या यूएन के स्ट्रक्चर में चेंजेस नहीं होंगे भविष्य में दोस्तों, तो ये बड़े देश आपस में आपस के हित के लिए लड़ाई लड़ते रहेंगे और छोटे देश हमेशा परेशान रहेंगे। भारत, जर्मनी, सिंगापुर जैसे बढ़ते देश दोस्तों इनको जगह ही नहीं मिलेगी, कभी मिलेगी। जापान को देख लो आप, है ना। चाइना अपनी दादागिरी क्यों करता है दोस्तों? क्योंकि उसके पास यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का वीटो पावर है। यानी जब तक वो नहीं चाहेगा हम एक आतंकवादी को ग्लोबल टेररिस्ट घोषित नहीं कर सकते हैं। तो ये बात सोचने वाली है दोस्तों। तो इसी साथ दोस्तों मैं अपने वाणी को विराम दूंगा। तो मैंने आपको एक बात समझाई कि क्यों russia ने स्टार्ट संधि से अपने अपने पैर पीछे खींचनी है दोस्तों, और इससे क्या होने वाला है गाइस, इससे पूरे दुनिया में एक मैसेज जाएगा कि russia ने एग्रीमेंट तोड़ दिया है और russia जो है अब वो कहीं से भी बाइंड नहीं है, बाउंड नहीं है कि वो न्यूक्लियर वॉरहेड यूज कर नहीं सकता है। यूएसए पर एक प्रेशर जाएगा दोस्तों कि russia ने डील तोड़ी है तो russia हम पर कभी भी एटॉमिक अटैक कर सकता है। अब देखते हैं दोस्तों आगे क्या होता है, लेकिन इससे एक चीज़ तो है कि विश्व शांति पर एक बड़ा खतरा मंडरा गया दोस्तों। Thank you so much. मैं अभिजीत मिश्रा गाइस, आप हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं दोस्तों, और अगर आपको कोई टॉपिक पर वीडियो देखना है तो प्लीज़ हमें कमेंट करें। Thank you so much, अपना ख्याल रखें दोस्तों।